वाणी अमृतमय सुन जिनकी, बुद्धि ब्रह्म को धारती नील कीजे। बुद्धि ब्रह्म को।
परम पूजनीय नित्य स्मरणीय गुरुदेव भगवान, आपको सत सत नमन। स्वामी जी, मेरी तीस वर्ष की ध्यान अवस्था श्री अरविंदो और श्री रमन महर्षि के पद्धति पर आधारित इस प्रकार है कि पहले निर्विचार अवस्था में जाने के लिए कई दिन लग जाते थे, लेकिन अब कुछ ही समय में वो अवस्था आ जाती है और शरीर में एक नशा सा होता है और सब विचार शून्य हो जाते हैं और मैं इस अवस्था में बिना हिले डुले घंटों तक पड़ा रहता हूँ। घर वाले ये जानकर कि मैं मर तो नहीं गया, हिला कर देखते हैं। इस अवस्था में चेतन मात्र हो रहता है, चेतन मात्र ही रहता है, बाकी सब शून्य रहता है। मैं इस साइलेंस ही पसंद करता हूँ। मुझे कोई भजन कीर्तन जप आदि में जप आदि भी नहीं भाते। कुछ पढ़ने बैठता हूँ तो थोड़ी देर बाद ही साइलेंस में चला जाता हूँ। अब मैं आपकी शरण में आगे की यात्रा पूरी करने आया हूँ, अतः आप हम पर कृपा करें। आपका दास बी बी एस त्यागी। आज के अंतिम श्लोक में चर्चा की थी, मई अनंत महाम्भोधौ आश्चर्यम जीव विचया। मुझ अनंत सागर में जिसका कोई आदि अंत नहीं है, समय की दृष्टि से न आदि है न अंत है, न देश की दृष्टि से जिसका आदि अंत है। इस सागर का तो आदि अंत होता है, पर जिस चैतन्य सागर का, चित सागर का ना आदि है ना अंत। अभी आप लोगों को संसार का आदि और अंत नहीं दिखता, संसार का प्रारंभ और संसार का अंत नहीं नजर आता। कब से शुरू हुआ, कब तक रहेगा, लगता है हमारे पहले से चला आ रहा है, हमारे बाद भी चला जाएगा।
पर जो चैतन्य आत्म तत्व है, इस आदि और अंत रहित अनंत, देश से जिसका अंत नहीं, समय से जिसका अंत नहीं, आकार से जिसका अंत नहीं, एक रूप का स्त्री रूप पुरुष रूप नहीं है, पशु मनुष्य रूप नहीं है, पेड़ पहाड़ रूप नहीं है, सब चीजों का एक रूप है। तो वस्तु परिच्छेद से, देश परिच्छेद से, काल परिच्छेद से रहित है। ऐसा जो अनंत है आत्मा चैतन्य, इस महाबोधि में, इस महाचैतन्य सागर में आश्चर्य है जीव बीचय, जीव रूपी लहरें इस अनंत सागर में। फिर कई जगहें होती हैं, आग सागर में जगह है ऊपर तो लहर बन गई। सागर अनंत नहीं है, सागर पूर्ण नहीं है, उसका क्षेत्र है, ऊपर जगह खाली है तो लहर बन गई। एक चीज को जगह खाली है तो कहीं चला जाता है, चलना सीमित में संभव है, सीमित के बिना चला नहीं जा सकता। यदि जगह ना हो तो हवा चल नहीं सकती, हवा यहाँ है, जिधर नहीं उधर को जाती है। लाइट प्रकाश इधर है तो उधर को जाता है। प्रकाश की एक जगह है, केंद्र है, वहां से प्रकाश जाता है। व्यापक किधर को जाएगा? यदि प्रकाश व्यापक होता तो उसकी किरण किधर होती? सूर्य ऊपर है तो उसकी किरण इधर है, टार्च इधर जलाओ किरण उधर है, लाइट यहाँ जलती है किरण चारों तरफ को जाती है, ऊपर को जाती है। ये चैतन्य जो अनंत है, न जिसका आदि नहीं है समय से न जगह से, इसमें जीव बीची जो हुई ये बड़ा आश्चर्य है, क्योंकि कुछ होने को जगह चाहिए। पर थोड़ा ध्यान दे, स्वप्नों को जगह नहीं चाहिए। आप आंखें बंद होती हैं, हिता नाम की नाड़ी में अंदर ही अंदर कितने सपने होते हैं, सारा संसार होता है, पेड़ पहाड़ होते हैं, तुम्हारे अंदर जगह है इतनी? सपने बिना जगह के होते हैं। सपनों को समय की जरूरत नहीं होती, वहां टाइम झूठा है। हजारों वर्ष बीत जाएं, सैकड़ों वर्ष बीत जाएं, घड़ी जाग कर देखो तो एक दो मिनट हुए।
तो इस चैतन्य महाअम्भोधि में आश्चर्य है कि ये जीव रूपी लहरें होती हैं, उठती हैं, टकराती हैं, खेलती हैं और लीन हो जाती हैं। ये आप देख भी रहे हैं, पर आप चैतन्य सागर हैं ये आप देख रहे हैं कि नहीं? पर जनक कह रहे हैं कि मुझ चैतन्य सागर में जो मेरी जगह ही नहीं है, ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं कोई देश कोई काल कोई वस्तु, मैं यहां हूं ऐसा नहीं है। हम सब यहां हैं, चैतन्य यहां है वहां नहीं है। अभी चैतन्य में एक जगह होने का यही लहर है, एक जगह जो होगा वो लहर हो सकती है। केवल यहाँ जीव बीची है, जीव रूपी लहर यहाँ है। चैतन्य केवल यहाँ नहीं है, यहाँ भी है पर यहाँ ही नहीं है। ध्यान रखें, लहर जहाँ है जल वहाँ भी है, पर उतना ही है, वहीं भर है, यहीं भर लहर है, यहीं भर जल है, ऐसा नहीं। तो आत्मा केवल यहाँ ही है, यही भ्रम है। ये जो जीव बीची है, बड़ा आश्चर्य है, एक जगह उठती है, रहती है, लीन हो जाती है। क्या चैतन्य भी लीन हो जाएगा? लहर तो लीन हो जाएगी, तो चैतन्य लीन नहीं हो सकता, चैतन्य प्रकट नहीं हो सकता, चैतन्य एक जगह नहीं हो सकता। यद्यपि चैतन्य से कोई जगह खाली नहीं होती, ऐसा तो है, पर चैतन्य केवल यहाँ है और हम सबके निजी अनुभव यही है। पर जनक कह रहे हैं कि मुझे अनंत चैतन्य में ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं, अब चूंकि ये सोचने की जगह है देह और मन, चिंतन तो इसी बुद्धि में हो रहा है, अनुभूति के लिए कोई जगह है, इसीलिए मानव तन इसी तन में होती है। कृष्ण जब कहते हैं मैं सर्वत्र हूं, मुझे सब जगह देखो, अर्जुन जिससे सुन रहा है वो एक जगह सुन रहा है, जो बोल रहा है वो एक जगह है। जैसे लहर सागर अपने को जानकर बोल रही है, जैसे कोई बुलबुला अपने सत्य का वर्णन कर रहा है।
तो जनक ये कह रहे हैं, जनक के इस अंतिम वचन के बाद कि मैंने ये जाना है कि मुझ चैतन्य का कोई आदि अंत नहीं है, न तो समय की दृष्टि से प्रारंभ है, समाप्ति है, न देश की दृष्टि से ऊपर नीचे कहीं कोई जगह है जहां मैं नहीं हूं। अर्थात जगह तक मेरे में ही है, देश मेरे में, काल मेरे में, सब वस्तु रूप मेरे में, मैं अनंत अनादि हूं। पर आश्चर्य है, मुझी में ये अलग अलग सीमित सीमित लहरें जीव रूपी पैदा होती हैं, खेलती टकराती हैं और लीन हो जाती हैं। इतना मैं जान रहा हूं कि ये पैदा होती हैं, लीन हो जाती हैं, ये मेरा निजी अनुभव है। इस उच्च ज्ञान को सुनने के बाद या जनक से पूछने पर जब उत्तर मिला, तब अष्टावक्र फिर बोले, अविनाशिनम आत्मानम एकम विज्ञाय तत्वतः। अय जनक, अविनाशिनम जिसका विनाश नहीं होता, क्योंकि पहले जनक ने कहा है कि सब नष्ट होते हैं, मैं नष्ट नहीं होता। जनक खुद बोल चुका है। अष्टावक्र अब अपनी ओर से नहीं थोपते, जो जो अनुभव जनक ने बताए उसी पर छेड़ेंगे। जनक ने कहा है ब्रह्मा स्तंभ पर्यंतम सब सृष्टि नष्ट हो जाती है, मैं उस मैं को, आत्मा को नमन करता हूं जिसका नाश नहीं होता। ये पहले ही श्लोकों में कहा है। अष्टावक्र शुरू करते हैं, अविनाशिनम आत्मानम एकम विज्ञाय। अविनाशी प्रारंभ और अंतरहित चैतन्य हो, तुम्हारा प्रारंभ नहीं है, तुम्हारी लहर का प्रारंभ है। जीव भाव का प्रारंभ जीव भाव का अंत है, जागृत का प्रारंभ जागृत का अंत है। तुझ अविनाशी चेतन का अंत नहीं है, तू अविनाशी है। इस एक अविनाशी को विज्ञाय तत्वतः, तत्वतः विज्ञाय, ठीक से जान करके, युक्ति तर्क प्रमाण अनुभव सब तरह से इस अनुभव को प्राप्त होकर विज्ञाय।
तव आत्मज्ञस्य धीरस्य कथम अर्थ अर्जने रति। इस आत्मा के अनुभव के बाद तुझ ज्ञानी धीर को आत्मज्ञस्य धीरस्य कथम अर्थार्जने रति, पैसा कमाने में तेरी प्रीति क्यों है, यह कैसे है, यह है या नहीं है? तुरंत पूछा, तेरी मन की तेरी सोच क्या है? ज्ञान की बात सुनाकर पूछना कि तेरे अंतःकरण की, तेरी सोच, तेरी बुद्धि, तुझे क्या अनुभव हुआ? क्योंकि एक बुद्धि में दो ज्ञान नहीं रहते। जिस समय तुम जागृत में होते हो उस समय स्वप्न नहीं होता, जब स्वप्न होता है तो जागृत नहीं होता। जब तुम ब्रह्म हो, अविनाशी हो, ये तुम अनुभव करोगे तो तुम संसारी हो, जीव हो, मनुष्य हो, राजा महाराजा हो, ये अनुभव नहीं कर सकते। दो अनुभव एक समय नहीं हो सकते। तो तुम अविनाशी एक आत्मा हो, ठीक ठीक तत्व से जब ये तुम जान गए हो, या ऐसा जानने के बाद क्या तत्वज्ञ पुरुष, तत्वज्ञ धीर पुरुष को कथम कैसे अर्थ अर्जने रहती, धन पाने में प्रीति, धन पाने का लोभ कैसे हो सकता है? और ये प्रश्न ऐसा है, अभी जनक बोलेंगे नहीं, यहाँ बड़ा विचित्र काम है, लगातार पूछेंगे। पहले जनक ने पूछा, लगातार अष्टावक्र बोलते रहे। अब लगातार जनक बोलते रहे। बड़ा धैर्य है गुरु जी में भी, सारी बातें सुन ली और बहुत अच्छा है। पहले पहले सारा उससे पूछो, जब वो ज्यादा ऊंची बातें कह जाए तब तर्क करो। जैसे कहीं से पूछे को, एक से हमने पूछा, एक फट्टा वाले बाबा थे बिहारी, बहुत पुरानी बात है, तब गुरुदेव के दर्शन करने हम कानपुर गए, तो वो पढ़ा लिखा था, अंग्रेजी बोलता था, मैं समाधि लगाता हूँ, जल समाधि लगाता हूँ। तो हमने सीधा संदेह नहीं किया, बड़ी श्रद्धा से सुनते रहे। सुनना चाहिए, जल्दी बोलने से बात नहीं बनती।
तो हमने कहा अच्छा जल में लगा लेते हो, कैसे करते हो? कहले पहले दस पंद्रह दिन प्रैक्टिस करते हैं, फिर जल समाधि लगाते हैं। तो मैंने कहा उसी थोड़ी बहुत लगानी हो तो कहें जब चाहें तब लगा देते हैं। वे पूछते जा रहे हैं उनसे सारा, तो बुद्धू बन गए। हमने कहा तो जैसे ऐसे अभी लगाना हो तो कहते हैं, कहना आधा घंटे तो ऐसे ही लगा। तो जल में समाधि में श्वास नहीं ले सकता। अब आधा घंटे को कह बैठे, ऐसे ही खुले कभी लगाना हो तो कभी लगा सकते हैं, आधा घंटे तो ऐसे ही लगा सकते हैं, ध्यान नहीं, क्योंकि जल में यदि लगा सकते हो तो यहाँ पर भी श्वास नहीं ले सकते। श्वास लेने का मतलब जल में नहीं लगा सकते। और यदि बिना श्वास के जल में तुम कई दिन लगा सकते हो, पर उसकी प्रैक्टिस करके लग बैठते हो, पहले खाना छोड़ना, फिर इसके बाद उपवास करके ध्यान लगाना, श्वास नियंत्रित करना, और ऐसे ही तुरंत लगा सकते हो। तो जब उन्होंने कह दिया तो हम थे, एक प्रोफेसर प्रेमचंद थे, इसके लिए कोई पौराणिक सबूत नहीं चाहिए, प्रेमचंद बताएंगे कि मैं साथ था, पर पहले धीरे से नरम होके जिज्ञासा से प्यार से पूछे तो जरा साधु महात्मा थोड़ा बढ़ के बता देते। पहले समझ लें, एक परीक्षा करेंगे तो सद के बताएंगे। तो पता भी नहीं था कि अष्टावक्र मेरे से फिर पूछेंगे भी, इसलिए पहले चेलों से पूछे क्या स्थिति है, हमारी समाधि लग जाती है, हम तो कोई दुख ही नहीं होता, हमें कोई चिंता ही नहीं रहती। खूब बड़बड़ जब बता ले वे तब धीरे से फिर पूछे। तो ऐसे ही हुआ। उस पट्टा वाले बाबा को कहा कि अब ध्यान लगाओ जरा, हम दो चार मिनट देखें। हमने कहा दो मिनट तो हम भी जल में डुबकी लगा लेते हैं, समाधि तो नहीं पे डुबकी लगा लेते हैं, दो मिनट हम श्वास नहीं लेते। और प्रेमचंद एक बार हमारे साथ डुबकी लगाई नदी में, हम तो दो ढाई तीन मिनट में बाहर आ गए। वो थोड़ा जिद्द में लगाए गए तो पानी के भीतर ही उतरा पड़े, बेहोश हो गए। फिर हमने पकड़ के हाथ निकाला, लेकिन वो कहते हैं उसमें बेहोश हो गया, मुझे दुख हुआ नहीं, आनंद आया। इसलिए श्वास देर तक रोकते ही कुछ चमत्कार घट जाते हैं, पर कुंभक खतरनाक है, देर तक श्वास को रोकना कठिन है, हानिकर भी है। और वो उन्होंने एक लिखा पत्रिका में, तो एक छापीहेड़ा में हमारे भक्त रहते हैं, उनको उससे ध्यान लगा, वो पत्रिका में पढ़ते उनको लगा, लोगों को लगा इनका हार्ट अटैक हो गया। डॉक्टर कहते थे अटैक हो गया, कहता है मैं बहुत आनंद में था।
वो पानी में उतरा पड़े प्रेमचंद, उनको आनंद था, तो जैसा लेख पड़ा तैसे उसे हो गया। तो पट्टे वाले बाबा को उठाया, थोड़ी देर कहने लगे जब लग जाए समाधि तब हम नाक तुम्हारी पकड़ लेंगे, क्योंकि पानी तो है नहीं, नाक पकड़ लेंगे। लगाई समाधि। प्रेमचंद मिश्र ने, हमें तो नाक नहीं पकड़ना था, वो ऐसे ही पकड़ लेते हैं, हम तो, हम तो तर्क से ही पकड़ लेते हैं। उन्होंने नाक पकड़ी तो डेढ़ ही मिनट में यूं करने लगे, कहने लगे हम तो जल में समाधि नहीं लगाते, तुमसे ज्यादा तो हम ही बैठ लेंगे। ऐसे एक गुरुदेव की बात बताएं, क्योंकि आज के विषय में, आज के प्रकरण में बहुत विषय हैं, लोभ संबंधी, काम संबंधी बहुत प्रश्न है, मान संबंधी। अष्टावक्र प्रश्न करेंगे जनक से कि तुम ब्रह्म हो ना, ये ठीक ठीक समझ गए हो, तो पूछेंगे ये क्यों है, ये क्यों है, ये हो सकता है क्या ज्ञानी को, ये नहीं हो सकता। यदि कोई और ज्ञानी हो तो लक्षण क्या होगा, और तुम ज्ञानी हो तो लक्षण क्या होगा। ये भी जरा मजेदार विषय है। तुम ज्ञानी हो तो क्रोध नहीं आना चाहिए, हम ज्ञानी हैं तो आ सकता है। ये भी नपना अलग अलग है कि ज्ञानी को भय नहीं होना चाहिए, परिभाषा है, पर यदि हम ज्ञानी हैं तो थोड़ा चलेगा। एक पंडित जी भागवत katha कर रहे थे, तो उन्होंने कहा बैंगन नहीं खाना चाहिए। अब katha में कह रहे थे, पंडितानी वैसे पंडित की katha सुनती नहीं थी, क्योंकि उनको जानती थी पंडित को। कोई की पत्नी बहुत कम ही अपने पति की katha सुनेंगी, दुनिया के लोग मस्त होते हैं, पत्नी तो जानती थी पंडित की हालत, पर चली गई थी, सुनी। उन्होंने कहा पंडित जी ने katha में कहा है बैंगन नहीं बनाना चाहिए, नरक जाता है, पाप लगता है। पंडितानी तो katha के थोड़ा पहले ही चली गई, भोजन बनाया। पंडित जी katha के बाद गए तो देखा आज बैंगन नहीं भूना हुआ, भरता नहीं बना। पंजाबियों को भरता बहुत अच्छा लगता है, बनाते भी अच्छा है। अब पंडित जी ने आ, देखा भोजन में कहने भरता नहीं बनाया, बैंगन नहीं बनाया। आप तो katha में कर रहे थे, कहे पगली, katha का बैंगन अलग होता है, खाने का अलग होता है। मैं गुरुदेव के साथ था, कानपुर की बात है। दस पंद्रह साधु बैठे थे। गुरुजी कहते हैं घरों पे नहीं रहा करो साधुओं को। हम भी थे, हम तो सेवा में थे। संतों को घरों नहीं रहना चाहिए, लोगों के बीच रहोगे, स्त्रियां नहाती हैं, धोती हैं, आती हैं, जाती हैं, निकलती हैं, कपड़ा चेंज करती हैं, तो मन खराब होता है। गुरुदेव बोले, गुरुदेव सौ वर्ष के लगभग थे तब की बात।
और एक मेरे गुरु भाई बहत्तर वर्ष के थे, ब्रह्मानंद राठ वाले, जिन्होंने बड़ा डिग्री कॉलेज बनाया, स्वतंत्रता सेनानी रहे। मेरे नाम के पंडित का खिताब था, जिन्होंने सुभाष के साथ बम चलाए, ऐसे क्रांतिकारी लोग। तो कह रहे थे मुझे मान तो अब नहीं सताता, पर काम अभी भी है। काम का मतलब यही नहीं है कि कोई चरित्रहीन है, पर मन में काम है। तो गुरुदेव ने अपने संतों को कहा कि ऐसा करना चाहिए, बाहर रहो, एकांत रहो, मन खराब होता है। कोई स्त्रियां कपड़े चेंज करती हैं तो जरा धोती खिसकती है तो मन में लगता है थोड़ी और खिसक जाए तो दिखाई पड़ जाए। गुरुदेव ने बोला, मैं अपनी बात नहीं कर रहा। और जिन लोगों ने बचपन में कभी अभी काम संबंध नहीं किया, उस उम्र में भी स्त्री के प्रति पुरुष की प्रियता, अब पुरुष के प्रति स्त्री की प्रियता विषय के अनुभव के पहले आने लगती है, अंग देखने की। तो गुरुदेव तो बाल ब्रह्मचारी थे, ये बिल्कुल सच्चाई है। लेकिन बाल ब्रह्मचारी का मतलब है कि कभी सक्रिय काम सुख नहीं, लेकिन जैसे अनजान बच्चों के भी अंदर ये प्रियता आती है। तो गुरुदेव ने कहा कि मन करता है कि थोड़ी धोती फिसल जाए, और ऐसा कहने के बाद सामने कहते हैं क्यों रे, नाम लेके कहते हैं क्यों रे निरूपा, पूरा नाम नहीं लिया, जैसे परमा, निरूपा, अनुभूता, ऐसे जैसे कोई बोल दे तो प्यार से बोले क्यों रे निरूपा, करता है कि नहीं? अब या तो झूठ बोले कि नहीं करता, तो गुरुजी से छिपा नहीं। जब गुरुजी का बाल ब्रह्मचारी का करता है तो तू कहाँ रहता है? तो गुरु के सामने झूठ बोल नहीं सकते। जो इतनी सूक्ष्मता तक गए हैं उनको पता है सब कुछ तुम्हारे मन का। और सच बोलें तो पंद्रह बीस साधुओं के सामने कैसे कहें हाँ मन करता है, दोनों तरफ खतरा। तो जब कोई नहीं बोला, हिम्मत किसी ने नहीं की कि हाँ मन करता है, कौन कहे, और नहीं करता कह सकते नहीं, इसलिए सब मौन रह गए, उत्तर नहीं दिया। बहुत उत्तर मौन रहने से ही मिल जाते हैं। तो गुरुदेव ने कहा हाँ तुम तो संत हो, ऐसे बोले व्यंग करके, तुम तो संत हो, तुम्हारे मन में तो नहीं आता, हमारे मन में आता है।
और ये कहने के बाद कहते हैं पर हम मन को समझा देते हैं कि ये वही हैं जिनको पीता रहा है। क्या देखने के लिए? तो छूता रहा, पीता रहा, माँ की छाती पर पड़ा रहा। तो कहते हैं मन मान जाता है। ऐसा गुरुदेव ने बताया। तो जनक ने सारे अनुभव सुनने के बाद, और ताजा ताजा अनुभव जरा गहरे ही होता है। हम लोग कहते हैं नई नई भक्तिन भाटा का शंख, या नया मौलवी और कहा वो चीर में छत पे चढ़ के बांध देता है। तो कोई को ज्ञान होगा तो जल्दी मैं ब्रह्म हूं, चेतन हूं, मेरे सिवा कुछ नहीं है। मैं गुरुदेव के साथ था, ऐसे ही हमने भी सुना था, हम अविनाशी हैं, हम मरते नहीं। हम इंदौर में थे गुरुदेव के साथ, घूमते एक वैष्णव के आश्रम में चले गए। तो चार से साधु इकट्ठे होकर बाबा को बांध के लटका दो, ये देह तो है ही नहीं, ब्रह्म है, हमारे लिए बोले। तब भी हम कहते रहे लटका दो। ऐसे ज्ञान में नहीं था, पर अकड़ बहुत थी। अब जब समझ आई तो डरते हैं। <laughs> जब समझ नहीं थी तो बहुत बोल जाते थे, अब लटका दो, हम मरते नहीं है। ऐसे ही कई बार किसी ने कह दिया तुम ब्रह्म हो तो छत से कूद पड़ो। अब कई बुद्धू होंगे तो कूद पड़ेंगे, क्योंकि ब्रह्म कह चुके हैं, अब कैसे कहें कि हम ब्रह्म नहीं है। कभी कभी विवेकहीन जब बोल देते हैं तो फंस जाते हैं। पर जनक विवेकहीन नहीं है। जनक कोई आवेश में नहीं बोले, जनक बहुत समझ कर बोले हैं। और कितना बोले कि ब्रह्मा स्तंभ पर्यंतम, सारी दुनिया नष्ट हो जाती है, फिर भी मैं नष्ट नहीं होता। ये विकार मुझ स्वरूप में नहीं है, आभास मात्र है, प्रतीति मात्र है। और जब जगत प्रतीति लगने लगती है तो विकार अपने आप खो जाते हैं, क्योंकि विकारों का उदय सत्य पदार्थ से है। जब ये बुद्धि हो जाती है कि ये है, तब इसके पाने की लालसा होती है। इसके मिथ्यात्व निश्चय से मन में कैसे पाने की लालसा होगी? कोई जाली नोट इकट्ठा नहीं करता, यदि ले भी जाता है गलती से तो धोखे में लेता है। एक बार सागर में थे, मध्य प्रदेश सागर, तो हमारे कैसेट लोग बेच रहे थे, एक जाली नोट लाया और जाली छपा हुआ भी नहीं, हाथ का बनाया, बड़ा कार्बन कॉपी से बढ़िया बनाया नोट बना करके, थोड़ा थोड़ा धुंधलापन था, शाम का समय था, कहता एक कैसेट दे दो, सौ का नोट दिया, एक कैसेट लिया, बीस रुपए का, अस्सी रुपए लिए चला गया। बाद में नोट वो जाली निकला।
जान जाता कोई जाली नोट है तो एक कैसेट नहीं देता, अस्सी रुपया नहीं देता। तो जगत की सत्यता ही आकर्षण का हेतु है। और जनक ने सुना है जगत स्वप्न है। जनक को सुनाया गया है कि आत्मा ही सत्य है और आत्मा के सिवा और कोई सत्य वस्तु नहीं है। पर यह भी यदि युक्ति तर्क से किस अंश में क्या होता है, किस अंश में क्या नहीं होता, ठीक क्लियर ना हो तो साधक फंस जाता है। फिर वो अपने अंदर उस स्पष्टता को नहीं कहता। तभी भगवान कृष्ण ने ये भी कह दिया कि हजारों मनुष्यों में कोई यत्न करता है और यत्न करने वाले हजारों में कोई कोई मुझे तत्व से जानता है, तत्व से। और इसी श्लोक में भी अष्टावक्र कहते हैं, अविनाशिनम आत्मानम एकम विज्ञाय तत्वतः। ये आत्मा अविनाशी एक है, ये तत्व से तुमने जाना है, तत्व से समझा है। ठीक ठीक कहने से नहीं। ये मिट्टी कैसे मकान बनती है पता है, ये पानी कैसे बर्फ बना है पता है, और कैसे जल होता है उसको समझ रहे हो। तुम जानते हो चैतन्य तत्व कैसे आभासित होकर कैसे क्या बनता है, कौन सी चीज कब हो सकती है कब नहीं हो सकती। जैसे गहरी निद्रा में स्वप्न नहीं हो सकता और पूरे जागे में स्वप्न नहीं हो सकता, अर्ध निद्रा में ही स्वप्न हो सकता है। और अर्ध निद्रा होगी तो स्वप्न होगा, जग जाएंगे तो जगत होगा। और आत्मा में ठीक ठीक जागे होंगे उस समय संसार नहीं हो सकता। आत्मा के चिंतना में, आत्मा के विचार काल में, जिस सेकंड में मैं चिंतन में हूं कि आत्मा ही वेदम सर्वम, उस समय काम नहीं हो सकता, क्रोध नहीं हो सकता, लोभ नहीं हो सकता, भय नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता, ये मैं नहीं कहता, पर ब्रह्म विचार काल में नहीं हो सकता। जैसे एक सुसुप्ति काल में कोई दुख, हाँ तुमने देखो जल्दी बोल दिया, नहीं क्यों बोल दिया, क्योंकि तुम्हारा अनुभव है। पर ब्रह्म विचार काल में दुख नहीं होता, भय नहीं होता, ये अभी नहीं बोल पाओगे, क्योंकि वो ब्रह्म विचार काल का अनुभव ही नहीं है। मैं बोल सकता हूं, मैं दावे से कह सकता हूं कि जिस सेकंड में हम अन्य कल्पनाओं से रहित होते हैं उस समय कोई दुख, चिंता, भय, लोभ, काम नहीं होता, हो ही नहीं सकता। एक वृत्ति ज्ञान एक टाइम पर होगा या तो, और यूं तो एक टाइम में सभी को, जब सुसुप्ति तब स्वप्न नहीं, स्वप्न तब सुसुप्ति नहीं, स्वप्न सुसुप्ति तब जागृत नहीं। पर ब्रह्म ज्ञान में तीनों एक समय नहीं होते, न सुसुप्ति न स्वप्न न जागृत।
ब्रह्म ज्ञान काल में तीनों नहीं होते। तीनों उपाधियों का जब जागृत स्वप्न सुसुप्ति का बाद होता है, तत्क्षण मैं ब्रह्म हूं, चैतन्य हूं, ये बोध होता है। ब्रह्म बोध काल में तीन नहीं हो सकते, अद्वैत। और ब्रह्म काल में जैसे जागृत में स्वप्न बाधित होता है, स्वप्न काल में जगत बाधित तो नहीं होता पर प्रतीत नहीं होता, फर्क समझना है। तो ब्रह्म विचार काल में जगत बाधित हो जाता है। फिर ध्यान दो, जागते में स्वप्न बाधित होता है, नहीं है, झूठ है। स्वप्न काल में जगत दिखता तो नहीं पर बाधित नहीं होता कि नहीं है, इसलिए जग करके फिर इसी तरह नींद काल में स्वप्न और जगत प्रतीत नहीं होते, पर सुसुप्ति में तुम ये नहीं कह सकते कि इस समय मैं जगत नहीं देख रहा हूं, होता तो है। सुषुप्ति काल में तुम ये निर्णय नहीं कर सकते कि मैं सोया हूं इसलिए मुझे जगत दिखाई नहीं पड़ता। जगत नहीं दिखाई पड़ता, पर उस समय तुम ये नहीं कह सकते जगत होता है पर मुझे दिखाई नहीं देता। ब्रह्म ज्ञानी ब्रह्म ज्ञान काल में कहता है अभी तक मेरी समझ में जगत था, पर इस समय मेरी समझ में जगत नहीं है। जिस समय तुम चैतन्य के तत्वतः स्वरूप को विचारोगे तो तुम्हें अपने सिवा कुछ नहीं, आत्मा ही वेदम सर्वम। विचार करते करते जगत की कोई सत्ता नहीं मालूम पड़ती। तो जनक से अष्टावक्र पूछते हैं कि तत्व से तुमने ये विज्ञान प्राप्त किया है, क्या तव आत्मज्ञ से? तव सीधा ज्ञानी को नहीं पूछते ज्ञानी को होता है कि नहीं होता, कहते तव, तव आत्मज्ञ से, तुझ आत्मज्ञ को। किसी आत्मज्ञ को क्या होता है? हम लोग पूछते ज्ञानी को ऐसा होता है कि नहीं होता। अष्टावक्र सीधा जनक से पूछते हैं कि तुझ आत्मज्ञ को, तू आत्मज्ञ है, तू झूठ नहीं बोल रहा, तूने जो सुना तूने कहा मैं समझ गया हूं, मुझे ऐसा लगता है, और तूने ही जब कहा तो मुझे पूछने का हक है। कोई पड़ोसी कहे स्वामी जी को क्रोध नहीं आता, मेरे चेले कहें स्वामी जी कभी नहीं सोते, तो चेले जिम्मेदार हैं मेरे विषय में, वो बोले मैं तो बोला नहीं। कई के चेले कहते हैं हमारे गुरुजी आत्माओं को लेकर के थैले में डाल के सचखंड ले जाते हैं। चेले कहें चलेगा, गुरु की नाक बनी रहेगी। यदि गुरु कह दे तो पूछना पड़ेगा गुरुजी कैसे ले जाते हो।
ध्यान रखो, चेले मेरे विषय में कुछ कह दें, मैं कह दूं तो पूछना पड़ेगा कि गुरुदेव आप तो कहते थे गुस्सा नहीं आता, आप गुस्सा क्यों हुए? तो जनक ने बहुत कुछ अष्टावक्र को बताया कि ये मैंने अनुभव किया, ये मैंने अनुभव किया, ये अनुभव किया। तो कहते अब तो तुमने अनुभव किया, पर ये बताओ तव आत्मज्ञ से धीरज से तुझे आत्मज्ञ धीर को कथम अर्थार्जने रहती, धन कमाने में तुझे प्रीति है क्या? अब जनक ने क्या कहा? नहीं, अभी तो मैं वही बोले जाऊंगा जो अष्टावक्र ने पूछा है। जनक क्या कहेंगे वो अगले प्रकरण में होगा। अभी तो अष्टावक्र कह रहे हैं कि तुम ज्ञानी हो, तुमने समझ लिया आत्मा के अतिरिक्त तो कुछ नहीं है, सब ये स्वप्नवत है, केवल लहरें सी हैं, और तुम जानते हो अपनेपन को, सब कल्पना मात्र है। अब बताओ अर्थार्जन में तुम्हारी रुचि है, तुम्हारी प्रीति है? अगला श्लोक, आत्म अज्ञानात अहो प्रीति, आत्मा के अज्ञानात अहो प्रीतिर विषय भ्रम गोचरे। जब तक आत्मा नहीं जाना था तब तक विषय की सत्ता देखकर उसमें आकर्षण था। जब तक सीपी नहीं जानी गई, चांदी दिखी तो उठाने का मन था, जब देख लिया तो सूती पड़ी है, सीपी पड़ी है, तो उठाओगे क्या? जब तक संसार में आनंद की प्रतीति थी, भ्रम था, तब तक आनंद के लिए विषय का आकर्षण था। लेकिन सुक्ते अज्ञान तो लोभ हो यथा रजत विभ्रमे। शुक्ति के सीपी के अज्ञान से चांदी दिखने पर उठाने का लोभ जायज है। अज्ञान काल में संसार का विषय का आकर्षण पाने की लालसा, ये मिल जाए ये मिल जाए, जमती है बात। विश्वम स्फुरति नेदम तरंगा इव सागरे। उत्तर फिर नहीं दिया, इतनी जल्दी बोलते नहीं। जब अष्टावक्र बोलते हैं तो मौन होकर आ जनक सुन रहे।
एक बार, अब नाम नहीं लूंगा संप्रदाय का, मेरे को सम्मेलन में बुलाया और मेरे गुरु को बिन बिन करके चुन चुन करके गालियां दी। मेरे सामने बैठे गंदा नाम लेके गंदे उदाहरण देकर बोलते रहे। कुछ संप्रदाय हैं जिन्होंने दूसरे की निंदा का, अपने को सही होने का ठेका लेकर दूसरों को गाली देना सीखा है, खूब दी। और मैं सच कहता हूं, इतना मैं शांत था, इतना मैं शांत था जैसे कुछ नहीं है। शायद इतनी शांति अब न रहे, क्योंकि नया नया ज्ञानी था। ज्ञानी होने का प्रमाण पत्र भी चाहिए था, ज्ञानी दिखाने का भी मन था। मैं बिल्कुल शांत, इतना शीतल जितना ब्रह्म ज्ञान सुनकर कोई आनंदित रहता है, मैं आनंदित रहा। और बल क्या था कि जब मुझे मौका देंगे, सम्मेलन में बुलाया है, मैं सबका उत्तर दूंगा। फिर देखा ये वक्ता वो वक्ता वो वक्ता, बोलते गए बोलते गए। ये कानपुर जिले की बात है, ये कोई पौराणिक कथा नहीं है। उस गांव का नाम भी मालूम है मुझे। जो मेरे साथ संत थे, दो गवाही हैं। मेरी शांति का सबूत मेरे पास, औरों के भी। फिर देखा ये मुझे टाइम नहीं देंगे, गाली देने को बुलाया है। फिर मैं उठ के चला आया, जहां ठहरा था बैठ गया। फिर वहां से सभा खत्म होते निकले तो मेरे को सुना करके कि हमारे मजहब का नाम नहीं लेता क्योंकि किसी की निंदा नहीं मैं करना चाहता, हमारे, हमारे पाखंड विरोधी हैं, हम पाखंड का खंडन करते हैं, इसलिए हमने कहा है। तो फिर मैंने गाली दी, तेरी ऐसी तैसी, तेरी हिम्मत थी तो तुझे, तु, तूने हमें टाइम क्यों नहीं दिया? तुम में दम है, तुम पाखंड विरोधी हो, हम पाखंडी हैं, तो हमें मौका तो देते कम से कम। ये मैं अपनी बात बोला। तो जिंदगी में बहुत सारे समय आते हैं, हमारी भी बहुत परीक्षाएं हुई। कई बार साधुओं के पीछे लोग सीआईडी छोड़ते हैं कि देखो एकांत में क्या करते हैं, सभा में तो बहुत अच्छे। और कभी-कभी आनंद लेने के लिए हम जान के ऐसी बातें करते रहे। आनंद लेने का तरीका आता हो तो ऐसा आनंद ले सकते हो, थोड़ा साइकोलॉजी हो, थोड़ी समझ हो, थोड़ा धैर्य हो, आनंद लो। उसी जिले की कानपुर की बात है, पुखराया में मैं ट्रेन से उतरा, अपना थैला आप लिए चला गया। कभी गुरु नहीं रहे, अभी भी पूरे नहीं है, अधूरे ही हैं।
तो अपन थैला लेके बस अड्डे चले गए, टिकट कटाया, बस में बैठ गए। उन दिनों बस में लोअर अपर होता था, ये पौराणिक कथा नहीं है। बैठ गए, कंडक्टर आया, बाबाओं की कोई वैल्यू तो थी ही नहीं। बाबा जितने अनपढ़े ना समझ, ऐसे ही देश के बाहर लोगों की न, समझ में यही है। हमें भी कंडक्टर ने, कंडक्टर की नज़र बता दो, कंडक्टर कहते ए बाबा तुम्हारे लिए कोई होंगे, कई चेले तब भी बन गए होंगे, ए बाबा चल पीछे चल। हम उठ गए, बोले नहीं, उठ गए। आनंद लेना है तो उठ गए। पर वो लोअर अपर में एक सीट पूरी होती है, जैसे मेरी गाड़ी में एक सीट पूरी है, ऐसे एक सीट पूरी थी, आगे अपर था पीछे लोअर था। मैं वहीं से नाकने लगा कि चलो पीछे चले जाते हैं। वो कहता है पीछे चलो, पीछे चले जाते हैं। हम पूरे कंडक्टर की आज्ञा पालन कर रहे हैं, पीछे चल पड़े। अरे बाबा वहां से नहीं जाओ, नीचे से जाओ। तो मैं नीचे उतरने लगा। पता नहीं भगवान ने क्या कल दी, उसने पूछा बाबा टिकट कहाँ का है? अब देखो पहले पूछ सकता था, मैं कहाँ का है? मैंने कहा बाबूजी देख ले। मैंने बड़े प्यार से बाबूजी देख ले, अच्छा बैठे रहो बैठे रहो। अपर का ही था और मुझे पता था अपर का लेके आया था, ऐसा नहीं कि पता नहीं था। मैं अपर में बैठ गया। बाद में ये भी नहीं उससे पूछा कि तूने पहले क्यों नहीं पूछा टिकट कहाँ का है, तूने क्यों डांटा, क्यों ऐसी बदतमीजी की, कुछ नहीं। वो समझा होगा बाबा बुद्धू है। बाद में तो अपन चले आए, बस में बैठे, यात्रा पूरी की। जड़ भरत बुद्धू नहीं थे, कंधा दे दिया, चल पड़े, उसकी कंधे पर ढो रहे हैं। ज्ञानी पुरुष है, बता सकते थे, नहीं बताया। थोड़ा आनंद लिया, समझाने का मौका मिला मूर्खों को। विवेकानंद अंग्रेजी पढ़े थे, ट्रेन में सफर कर रहे, दो पढ़े लिखे आदमी विवेकानंद को साधु समझ करके ऐसे ही बोलने लगे, साधु ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, ये करते हैं, बेकार का खाते हैं, हराम का खाते हैं, जो भी कहना चाहिए इंग्लिश में कहते रहे। वो समझते थे बाबा इंग्लिश पढ़ा होगा, खूब बोल लिया। फिर वो कुछ नहीं बोले, जल्दी क्या पड़ी है तुम्हें तो तुरंत, तुमने कहा तुम बाबा हो, कैसे तुम मुझे कहता है? अरे दो मिनट धैर्य करो, जल्दी सफाई क्यों देने लगते हो, हम ऐसे हैं हम वैसे हैं। विवेकानंद कुछ नहीं बोले। बहुत देर बाद दो चार स्टेशन के बाद टीटीआई से अंग्रेजी में बात की विवेकानंद ने, टीटीआई से, यहाँ चाय मिलेगी, फलाना होगा, हाँ मिलेगा। तो चाय आई, चाय पिया। अब उनकी थोड़ी हवा खिसकी, कि ये तो पढ़ा है और हमने अंग्रेजी में जाने क्या क्या कहा है। खैर फिर धीरे धीरे कहने लगे आप तो पढ़े हो। कहने लगे हाँ। हम जो बोलते रहे आप समझते थे? कहने लगे हाँ। तो क्या आप बोले क्यों नहीं? तो कहने बेवकूफ कोई पहले बार मिले हैं क्या? पता नहीं थोड़े में घबरा जाते हो, हमें ये समझते हैं, हमें लोग ये कहते हैं, कई यही हमें चेले कहते हैं, हमारे आश्रम की लड़ाई इतनी है, ये हमको ये कहता है, कोई कहता है बेईमान कहता है, कोई कहता है सारी मलाई खा गया। अरे कह दो खा गए, हमें आरोप लगा दिया है कि इतने सौ का कैसेट बेचा है। अरे पता चल जाएगा, जल्दी काहे मारे जा रहे हो आप ही थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा। तो कैसेट का पता चले चाहे ना चले, पर तुम्हारी साधुता का पता जरूर चल गया। कितनी कथाएं हैं। ये सहारनपुर पास में है, महीने महीने एक जगह रह के मैं katha करता था। मेरे गुरु भाई ओम प्रकाश है, मेरे से पुराने हैं, कभी नमक नहीं खाते, कभी लौकी नहीं खाएंगे, कभी अनाज नहीं खाएंगे, कुछ करते रहे। तो मेरे साथ आ गए। तो कोई निमंत्रण आया था, तो मैंने सोचा ये भी स्वामी जी आजकल यही हैं, तो भोजन मान लिया। ये कह दिया कि ये स्वामी जी उपवास का खाते हैं तो ये नमक नहीं खाते, बस इतनी बात, भोजन बन गया। टाइम ग्यारह बजे का था, एक बजा दिया, तब लेने आए। अब दो घंटे तो बौखला ही जाना चाहिए। एक बजे लेने आए, जब लेने गए तो इधर जाएं उधर जाएं, रोटी ना लावें ना दाल लावें। कहने लगे जरा स्वामी जी देर हो गई है, भोजन लाए। टिंडा को चारों तरफ से ऐसे काटा था, पूरा नहीं काटा, नीचे का हिस्सा जुड़ा था। टिंडे की सब्जी, मूंग की दाल, रोटी आई। मैंने टिंडे को यूं हाथ लगाया तो गला ही नहीं था। मैंने कहा ग्यारह के एक बज गए, ये गला नहीं, ये तो बीरबल की खिचड़ी हो गई। फिर भी मैंने तोड़ा और खाया, आराम से खा लिया। कच्चा कच्चा सा था। अब वो बार बार इधर, महाराज जी आज का भोजन अच्छा नहीं बना। मैंने कहा अच्छा तो है, कोई ठीक क्या खराब है? कह नमक ठीक नहीं था। अब नमक ठीक नहीं था, उसमें तो नमक ही नहीं था। अब जब वो नमक नहीं था उसमें, तो मैंने, उन्होंने कहा नमक ठीक नहीं, मैंने पता लगा लो क्या था। कहे ना पता भी चल गया है। क्या पता चला? कि नमक की जगह फिटकरी डाल दी है।
संतों का जीवन होता है। एक बार आचार्य रजनीश से, जलंधर की बात है, कोई ने भोजन बनाया, दाल लाए, उन्होंने खाया, खाने के बाद दाल बच गई होगी, किसी चेली चेले ने खाया, तो खाने के बाद पता चला कि इसमें तो कंकड़ है। तो खाने के बाद बोले आपने बताया नहीं, इसमें कंकड़ तो बहुत है। कि नहीं बहुत नहीं है, कम है, कंकड़ तो हैं पर दाल से कम है। तुमने तो कहा बहुत कंकड़ है, बहुत नहीं है। लो, कहने का ढंग है, पर आदमी को बोलने की तमीज न हो, समझने की अकल न हो, जीने का ढंग न हो, तो इसी में लड़ते रहते। मैं कभी-कभी अपने चेलों को यही समझाता हूं कि कब अकल आएगी तुमको। तुम बड़े न्याय लिए बैठे हो, कहीं कुछ लिए बैठे हो, कहीं ईमानदारी लिए बैठे हो, कहीं त्याग लिए बैठे हो। अकल दो कौड़ी नहीं है। अकल होती तो ऐसे जीते, अकल होती तो ये जीने का ढंग है। हाँ, इतनी इतनी बात बर्दाश्त नहीं करते लोग। जनक से अष्टावक्र पूछ रहे हैं कि तुम्हें धन कमाने में रुचि है क्यों, क्या रुचि है, अपने मन की बताओ। अभी वो बता नहीं पाए। अगला श्लोक। फिर आप ही अष्टावक्र कहते हैं कि ये ठीक है कि जब चांदी दिखाई पड़े तो उठाने का मन करेगा। कभी-कभी तो गजब हो जाता है, कभी-कभी थूक पड़ा है, कफ गोला गोला लगता है चांदी का रुपया है, हाथ लगाया तो कफ है। आजकल तो वो कैंपा एम्पा के ढक्कन पड़े हों तो लगता है अठन्नी पड़ी है। तो कहते हैं धोखे में उठाओ तो ठीक है, पर देखने के बाद फिर हाथ लगाओ। एक महात्मा तो एक, एक बार किसी का बलगम ही मुंह में डाल लिया, उन्होंने समझा वो आइसक्रीम सी कोई बढ़िया बढ़िया रखी थी, क्या रखा था, मलाई सी। जब एक बार हो गया तो थूका। लालची आदमी देखा मलाई रखी है, और रात भर थूकता था कोई कफ का रोगी कुल्लड़ में। बड़े भ्रम होते। एक बार एक महात्मा हमारे गुरु भाई थे, आ, शौच गए, कमंडल में पानी ले गए, पानी ले गए, जब शौच के आए तो हाथों में लाल लाल खून लगा और तो पीले पड़ गए कि ये क्या हो गया, मेरे खून निकला। बड़े दुखी हो गए, घबरा गए। डॉक्टरों की बात चल पड़ी, कहने लगे बात क्या है? कहने लगे मेरे खून निकला आज शौच में। और बात क्या थी? रात को कपड़े धो के गेरू से रंगे गए थे, गेरू का पानी था और कुछ था ही नहीं। तो भ्रम से बहुत कुछ हो जाता है, और इतने भ्रम के बाद आदमी समझता है मेरे को कभी भ्रम होता ही नहीं। कोई कुछ कहे, कुछ कोई समझते हैं ये सब। लेकिन ज्ञानी आदमी यदि सावधान न रहे तो बड़े आश्चर्य की बात है। इसलिए जनक से अष्टावक्र एक एक चीज पूछते हैं। फिर कहते विश्वम स्फुरति यन्नेदम तरंगा इव सागरे सोहमस्मीति विज्ञाय किम दीन युधावसी। विश्व मुझ चैतन्य में ऐसे फुरता है जैसे सागर में लहरें। तूने जाना मैं सागर हूं, ये लहरें ऐसे फुर रही हैं, तू लहर नहीं है, तू सागर है। फिर तू क्यों दौड़ा दौड़ा फिरता है? फिर दीन होके क्या ढूंढता फिर रहा है, क्या तलाश रहा है, क्या पाना चाह रहा है, क्या पाना है? तू यदि क्लियर हो गया है कि मैं चैतन्य सागर हूं, ये संसार मेरे में लहर की तरह स्फुरित होता है, खो जाता है, ये जीव पैदा होते हैं, मिट जाते हैं, कौन मरता है, क्या बिगड़ता है, क्या दुख है, क्या दीनता है, क्या ये तू क्लियर है? यदि है तो तू दीन क्यों है? किम दीनयुधावश, क्या तुम दीन होके दीनों के समान, विषयों के समान दौड़ धूप कर रहे हो? जैसे संसारी दौड़ते हैं क्या वैसे ही तुम दौड़ रहे हो? तुम्हारा मन वैसे ही करता है क्या? पूछ रहे, अभी बोल नहीं रहे। हम होते तो इतने में ही बोल पड़ते कि बाबा जी हम पर आरोप लगा रहे हैं, फटाफट बोलते। अब सुनते रहेंगे। कितना धैर्य श्रोता को चाहिए, कितना वक्ता को चाहिए। अब वो सुना रहे हैं, एक ही प्रश्न नहीं, लगातार पूछे जाएंगे। फिर पूछते हैं, श्रुत्वापि शुद्ध चैतन्यम आत्मानम अति सुंदरम। तुमने इस शुद्ध चैतन्य के विषय में सुना, श्रुत्वा श्रुत्वापि, सुन करके भी शुद्ध चैतन्यम, शुद्ध चैतन्य ब्रह्म आभास रहित उस निराभास परम सत्य को, जो निष्क्रिय निर्विकार सदा रहने वाला निर्विकार, दो मिनट नहीं, ये नहीं कि थोड़ी देर, जो सदा निर्विकार है उस चैतन्य शुद्ध को तुमने सुना। आत्मानम अति सुंदरम, परम दिव्य चैतन्य जिसमें कोई कमी नहीं, आनंद में, उसको तुमने सुना। उपस्थे अत्यंत संसक्तो मालिन्यम अधिगच्छति। तो क्या तू सेक्सुअल, तू इतना आनंद में, क्या सेक्स सुख की तुझे इच्छा होती है? तुझे काम का आकर्षण होता है? पूछ रहे, झूठ नहीं बोल सकते। और गुरु के सामने झूठ बोलना भी नहीं चाहिए। झूठ नहीं बोलोगे तो इलाज हो सकता है, झूठ बोलोगे तो इलाज नहीं होगा। और झूठ बोलते गुरु जान जाएंगे कि तू पात्र नहीं है, तू अधिकारी नहीं है, क्या छिपाता है? जिससे सूक्ष्म से सूक्ष्म अंतःकरण आदि वृत्तियां और चैतन्य स्पष्ट हुआ है, और जिसने अपने जीवन को सांगोपांग अध्ययन किया है, शरीर से लगाकर चैतन्य तक ठीक ठीक समझा है, वो चेलों को नहीं समझता, क्योंकि एक ही तरह तो सारी प्रक्रिया है। जिस जगह से गुरु गुजर चुका है उस रास्ते की बातें तुम चलाकी करोगे, गुरु पकड़ लेगा, समझ जाएगा। पर जनक ऐसा नहीं है, जनक बड़ा शुद्ध है, जनक सत्य बोलेगा। ठीक उपस्थ कहा, जननेंद्रिय संबंधी विषय भोगों में अत्यंत आसक्त है, उसे मलिनता की प्राप्ति होती है? पूछ रहे, उसमें क्या विशेषता है? और सबसे ज्यादा आकर्षण इसी का होता है। इसीलिए कई ने तो अलग अलग, साधुओं के लिए दूसरा कहा। तीन बातें संतों ने कही। कंचन तजना सहज है। पहले इन्होंने अष्टावक्र जी ने धन का जिक्र किया, फिर दीनहीन भावना का, कमी का ख्याल, मेरे में कमी है, उसके पास वो है, ये ज्यादा है, मैं कम हूं, हीन भावना। तू दीन हो करके औरों से आशा करता है, ये मुझे कुछ दे दे, ये प्यार दे दे, ये मान दे दे, ये सुख दे दे, ये मुझे बड़ापन दे दे, पद दे दे। तू औरों से आशा करता है, तू अपनी महिमा को जानता नहीं। जब तू ही जानता है मेरे जैसा कोई नहीं है, फिर तू क्यों दीन होता है? कंचन आकर्षण सहज है। संतों ने तो कह दिया स्त्री का भी सहज है, जबकि कठिन है पुरुष का। सहज तिया का नहीं, स्त्री आदि का पुरुष आदि का प्रेम त्यागना भी सहज है।
है नहीं, पर सहज है। पर मान बड़ा ईर्षा, जिसको कभी क्रोध ना आता हो, इज्जत कम दे दो, दूसरे को ज्यादा दे दो, समझो शुरुआत हो गई। साधुओं के जितने झगड़े हैं सिर्फ मान के हैं। जितने बड़े लोग हैं सब मान में मरते हैं। इस, इस मान को, इस काम को, इस लोभ को, लोभ, मान और काम पूछ रहे हैं, क्या इससे तेरा चित्त मलिन नहीं होता? मान न मिलने से या मान पाने से, मान के लिए लालायित नहीं मिलता तो अंदर कुछ होता है? कितनी सहज बात है, बड़ी आसान है। और तुमको इतना ज्ञान है तो ज्ञान तो दवा थी, दवा क्यों खाते हो बोलो? रोग हटाने के लिए दर्द था ना रहे, दर्द था काम, दर्द था लोभ, दर्द था अज्ञान, दुख, भय, इनके हटाने के लिए तो ब्रह्म ज्ञान था। और कौन सा दुख होता है? मान नहीं मिलता, यही तो दुख है। घर में सास को बहू से मिला नहीं, लो झगड़ा इतना ही है, और क्या है? जितने दुख हैं और क्या है तुम्हें? ये हमको चाहते ही नहीं, नहीं चाहता मरने दो। तुम उसकी चाह के काहे भूखे हो कि तुम्हें पसंद करे? वो मुझे बहुत चाहता है, तो बहुत चाहता है तो क्या हो जाएगा? एक लड़के की ये भी katha है, लड़का रोज katha में आता था, जैसे यहाँ भी कई आए हैं, नित्य प्रति katha में आता था, बड़ा प्रेम था। एक हमें विदेश में मिला, जो यहाँ katha में आता था वहां पीने लगा, यहाँ katha में आता वहां पीने लगा। बड़ी विचित्र हालत है। katha में आता था, गुरुजी समझते थे बहुत अच्छा है, फिर शादी हो गई, अब कई महीने ना आया। कहने लगे क्या करूं स्वामी जी, दिन में काम में चला जाता हूं और फिर भोजन का टाइम होता है, वो तब तक बैठी रहती है जब तक मैं नहीं खाता, मैं खा लेता हूं तब खाती है। संत ने देखा बेचारा नया नया प्रेमी है, पागल हो गया है, नए नए प्रेम में अंदाज थोड़ी लगता है प्रेम है भी कि नहीं, बस यही प्रेम, खाती नहीं, मेरे बिना बड़ी तड़फती है। तब गुरुजी फीके पड़ गए। हाँ, और लड़की में पागल हो गया। गुरुजी भी कम नहीं थे, कहने लगे ऐसा कर प्राणायाम सीख ले। प्राणायाम सिखाया, कहने लगे एक दिन ऐसा करना, प्राणायाम करके लेट जा। अब श्वास बंद, फिर सोचती है अभी नहीं हिलाती, अब जो हुआ सो हुआ, मर ही गए। उन्हें क्या पता था कि जिंदा है, समझे मर ही गए। खीर बनाई थी, लड्डू बनाए थे बड़े प्रेम से। इन्हें सोचा अभी रोने लगूंगी तो इसका क्या होगा, खीर खराब होगी, इसलिए प्रेम से खीर खा ली। लड्डू बिगड़ने वाले नहीं थे, रखे रहे। फिर रोना शुरू किया, फिर चिल्लाई, मुहल्ला इकट्ठा हो गया, छाती ठोक के रोए, फिर उसे हिलाया, तो मरा तो था नहीं, प्राणायाम छोड़ा और फिर आ गया होश में। और पत्नी क्या कहती थी, साईं स्वर्ग सिधारियां मैनू कुछ आखो, साईं स्वर्ग सिधारियां मैनू कुछ आखो। तो फिर वो जाग के बोला, खीर खीर लपालप खाइयां लड्डू भी चाखो। खीर तो खाई ली है, लड्डू भी खा ले। अब वो बिना मेरे नहीं खाती, पोल पट्टी खुल गई। कभी कभी जो प्रेम में पागल होते मैं कहता हूं थोड़े दिन रहने को मिल जाए तो ये पागलपन उतर जाएगा, पर कई बार रहने का मौका नहीं मिलता तो पोल पट्टी नहीं खुलती। बड़े बड़ों की पोल पट्टियां खुली हैं। जो मरते थे वो मारने लगते हैं, जो एक दूसरे के लिए मरते थे वो मारने पे उतारू हो जाते हैं। पर कौन समझेगा संतों की बात? संतों की बात बेवकूफी लगती है, अष्टावक्र गलत लगते हैं, पर जनक को नहीं। बहुत और रहे होंगे, नहीं सुना होगा। अष्टावक्र की दुनिया में कोई वैल्यू नहीं है। हाँ, ये जो पिक्चर दिखाते हैं उनकी वैल्यू है, सारे पिक्चर वही देखते हैं। कोई साधुओं की टीवी कोई कोई देखता होगा। अभी कह रहे थे ना अनभूतानंद की आना चाहिए, आना चाहिए। अब कोई वो आ जाती कहती हमारा आना चाहिए, कहते हैं हम तुम्हारे आने को तैयार हैं, तुम्हारे लिए जान दे देंगे, क्या कहते हो, तुम्हारे लिए कोठी, तुम्हारे लिए ये, चाहे जहां लगाओ। बड़ा फर्क है। अष्टावक्र की कीमत कोई जनक जानेगा, सब नहीं जान सकते। सर्वभूतेषु चात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि मुनिर्जानत आश्चर्यम ममत्वम अनुवर्तते। सब, सब मेरी आत्मा में है, सब में मेरी आत्मा है, सब, सब में तू, सब तेरे में, फिर भी ये बच्चे मेरे हैं, यही राज्य मेरा है, मेरा राज्य ठीक रखना चाहिए, दूसरे का चाहे कुछ हो जाए। मेरी पत्नी नहीं मरनी चाहिए, मेरे बेटे के तो सिर पे हाथ रख दो, बाकी मरे तो मरने दो।
अष्टावक्र पूछते हैं, सर्वभूतेषु चात्मान, सब प्राणी सब भूतों में आत्मा है और सब भूत आत्मा में है, तेरे से पृथक कुछ नहीं, सब तेरे में, तू सब में, तू एक आदमी नहीं है। ये जान गया है तू आदमी नहीं है, शरीर सहित सबको छोड़ चुका है। वो सुना भी चुके हैं, तू मान भी चुका है कि शरीर सहित संसार को मैंने अपनापन छोड़ दिया है। अब ये शरीर तेरा है, यही बच्चे हैं जिसके लिए तू भें भें करेगा, जिसके लिए तू रोएगा। याद तो आना चाहिए कि इसके लिए ही क्यों रोए, उसके लिए क्यों नहीं रोते। तुम ब्रह्म हो, तुम्हारा एक देह नहीं है, या तो सब देह तुम्हारे हैं, एको देह तुम्हारा नहीं है। ये जनक ने माना है। अब वही बातें फिर रिपीट करके अष्टावक्र पूछते हैं कि अब तेरा क्या हाल है। अभी ये नहीं है कि जनक को है या नहीं है, जनक से पूछ रहे हैं। मुनेर जानत आश्चर्यम, मुनि जानता हुआ, ऐ मुनि जानता हुआ आश्चर्यम ममत्वम अनुवर्तते, तू ममता अनुभव करता है, मेरा मेरा मानता है, ये मेरे, इनकी चिंता करता है, जानते हुए पूछ रहे। अब वो क्या उत्तर देगा मैं भी अभी नहीं दे रहा, मैं भी अभी वही बताऊंगा, क्योंकि उत्तर वो दे जिसका काम है। अभी तो गुरु पूछ रहे हैं। आस्थिता परमाद्वैतम, आस्थिता परम अद्वैतम, परम अद्वैत में तुम आस्थित हो, स्थित हो गए हो, स्थित प्रज्ञ हो गए हो। मोक्षार्थे भी व्यवस्थितः, भेद शून्य अद्वैत वस्तु में निष्ठा होने पर, नित्य मुक्त स्वरूप आत्मा का दृढ़ निश्चय होने पर, हो जाने पर भी बड़े आश्चर्य की बात है कि पूर्वाभ्यास के कारण तुम काम के अधीन होकर विकल हो जाते हो। अद्वैत में स्थित होकर तुम व्याकुल हो जाते हो, कुछ पाने के लिए, सुख के लिए हो जाते हो। अब वो जनक क्या कहेंगे मैं नहीं जानता, क्योंकि मैंने अभी पढ़ा ही नहीं। मैंने पहले बता दिया कि मैंने ASHATAVAKra GEETA पहले बार देखी है, तो जो विषय आता है उतना ही मैं पढ़ के आता हूं। जनक क्या कहेंगे वो मैंने पढ़ा नहीं। अभी गुरु जी जो पूछ रहे हैं वो मैं तुम्हारे सामने रख रहा हूं, समझो मैं तुम्ही से पूछ रहा हूं, क्योंकि तुमने भी मेरे से सुना ही है।
अब देखना आता है कि नहीं आता, क्या होता है, ईमानदारी से बताना। तब फिर गुरुजी कुछ कहेंगे, चिंता मत कर, आ गया तो आ जाने दे। मुझे लगता है कहना ही पड़ेगा, क्योंकि सब एक स्तर के नहीं है। कई जानने के बाद पुनः काम आएगा, पुनः क्रोध आएगा, पुनः लोभ आएगा। लेकिन इसीलिए कुछ भूमिकाएं होती हैं। सात भूमिकाओं में पांचवी, छठवीं, सातवीं। यदि ज्ञान के बाद सब समान हो जाते तो छठवीं भूमिका का मतलब क्या है, पांचवी का मतलब क्या है, सातवीं का मतलब क्या है, फिर वो ज्यादा श्रेष्ठ ज्ञानी ये कम, फर्क क्या है? ज्ञान होने के बाद भी कुछ पूर्वाभ्यास धीरे धीरे निवृत्त होते हैं। जितना ही तीव्र निष्ठा होती है, जितना ही चित्त पहले का शुद्ध होता है, उतनी जल्दी ज्ञान के अनंतर ये नहीं आते। यदि पूर्व में चित्त मलिन रहा है तो ज्ञान के अनंतर आते हैं, आएंगे। पर मुझे लगता है जनक क्या कहेंगे मैं नहीं जानता, पर मैं तुम्हें कहता हूं कि तुम उतने नहीं हो, आएंगे, लेकिन घबराना नहीं। इसी ज्ञान की तलवार से, इसी निष्ठा के द्वारा तुम सभी विकारों को नष्ट करके मुक्त हो जाओगे। आने से घबराओ नहीं, आते रहे हैं। रामकृष्ण परमहंस ने कहा, किसी ने पूछा ज्ञानी में अज्ञानी में क्या फर्क होता है, तो कहने लगे जैसे आंधी और तूफान आ जाए अंधे और आंख वाले में। आंधी तूफान आया, अंधेरी आ गई, आंख वाला और अंधा बराबर, कुछ दिखता नहीं, रात का समय खूब अंधेरी। एक बार हम भी ऐसे फंस गए। हम जन्मभूमि के नजदीक एक छोटे से गांव में थे, मल्लाहों का गांव था। रात का समय था, आंधी आई, जो गैसें लालटेनें थी वो भी बुझ गई, और तो और तो कोई साधन था नहीं। फिर जोर से हुई वर्षा, और बाहर ठहरते थे, गांव के बाहर पेड़ में ठहरे थे, गांव तक पहुंचना मुश्किल, अंधेरा। एक के पास टार्च थी, उसने हमें आगे आगे ले जाके शुरू किया, बहुत संख्या थी, कुछ साधु पीछे रह गए। वो ढूंढते ढूंढते डेढ़ घंटे में पहुंच पाया बेचारा। तो कहने लगे अभी तक तो हमने सुना था दुनिया में कोई किसी का नहीं होता, कोई किसी का नहीं है, आज पता चला साधु भी किसी के नहीं होते। ये सच्ची बात है। बहुत जीवन में हमने पापड़ बेले हैं। कभी कभी जाते बैंगन का साग और रोटी, बहुत गांव में घूमे। अब से पचास साल पहले, पैंतालीस साल पहले गांव में तो दाल देखने को मिलती थी और एक आध बैंगन या कद्दू का ठंड गर्मियों में, बाकी कोई साग वाग नहीं, दाल रोटी। तो बैंगन की सब्जी, उसमें दो तो कतरे बैंगन के, बाकी पानी पानी, ऐसे खाते थे और मजा आता था, भूख लगती थी।
छह महीने साल हमने सिर्फ रोटी बिना दाल सब्जी के रख लेते थे, सूख जाती थी तो पानी में भिगो के गुरुदेव के साथ खाते थे, गुरु के चरणों में आनंद लेते थे। जब हम गुरु के पास गए थे, हम गए थे, बुलाया नहीं था गुरु ने। यदि बुलावा अंदर का होगा तो मामला ठीक है, पर हमारी तो पत्रिका जाती है, इसलिए तुम दामाद बन के आते हो। हम गुरु के दामाद बन के नहीं रहे। कहाँ सोए पता ही नहीं, जहाँ जगह नहीं, जहाँ सोते सोते जहाँ जगह बच गई वहीं सो गए, बिछाने का नहीं तो सो गए। अब युग भी बदल गया है, इसलिए ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। तब हमें सुविधाएं घर में ही नहीं थी तो साधु होके क्या चाहिए। गांव का यदि गरीब आदमी आए तो यहाँ जैसी अच्छी व्यवस्था ही कहीं नहीं, पर यदि कोई करोड़पति आए तो यहाँ जैसी रद्दी व्यवस्था कहीं नहीं। वो तो स्तर के कारण लगती है। तो हम तो गरीब थे, गांव के थे, हमें असुविधा कभी मिली नहीं। फिर ज्ञान के लिए निकले थे, गुरु जैसे महान थे, हमें दुख हुआ ही कभी नहीं। हम नहीं जानते गुरुदेव के पास की अपमान क्या होता है, हम नहीं जानते गुरु के पास की असुविधा क्या होती है, हम नहीं जानते गुरु के पास की चीजें जमा करना क्या होता है। छह छह महीने हमारे पैर में कोई चप्पल जूता नहीं होता था, टूट गई खड़ा हूं तो टूट गई, ऐसे रहते थे। कैसे वैराग्य होगा? इस ज्ञान का आनंद मिलता है थोड़ी साधना के बाद ये समझ आए, वैराग्यवान को समझ आए तो होता है। आश्रिता परमद्वैतम मोक्षार्थेपि व्यवस्थिता, तू मोक्ष के अर्थ में व्यवस्थित है, परमद्वैत में आशा है, पर आश्चर्य है कि काम के वश होकर विकल हो जाता है। कामना के लिए, काम के लिए तू बेचैन होता है। गीता में भी भगवान ने कहा कि जो काम के लिए बेचैन नहीं होता, काम तो जाता नहीं, क्रोध तो जाता नहीं, इच्छाएं तो पूरी पूरी जाती नहीं, कब उदय हो जाएं, लेकिन वो तुझे पागल ना करें, बेचैन ना करें, उसके बिना तू मरे नहीं, ठीक है, तो उसके लिए हत्या ना करे क्रोध में, काम में आके बलात्कारी ना हो, काम में आकर के तू पागल ना हो जा कि अब मैं तो लौटा जा रहा हूं वापस। हाँ हाँ, हो गई सदुई, देख लिया बहुत ब्रह्म, इतना पागल ना हो तो भी बधाई है।
तभी मैंने गुरुदेव का नाम लिया और अपने गुरु भाई बहत्तर वर्ष के कानपुर की सभा में बोले वो कि मैं मान का तो भूखा नहीं हूं, पर काम अभी भी गया नहीं। इसका मतलब चाहते थे ना रहे, फिर भी देख करके थोड़ा मनों में आ जाना, देखने का मन होना। मैंने यही चुटकुला सुनाया था ना, एक अखबार में मैंने पढ़ा, एक बाबूजी पैजामा पहने बेंत लिए तालाब की तरफ जा रहे हैं, तो जाते हुए में जा रहे, फिर लौटते में लौट पड़े तो नीचे लिखा था धत तेरे की। मामला क्या था? देखा कोई स्त्री नहा रही है, लाल लाल कपड़े हैं, नहा रही है। देखने का मन किया तो घूमते घूमते तालाब के किनारे टहलने के बहाने, देखने के लिए कैसे जाएंगे, इज्जत का सवाल है। घूमते गए कि चलो देख ही लेंगे, मिलना मिलना तो है नहीं, देख लें। क्या दरे दीवार खड़े हैं तुम्हारा क्या लेते हैं, देख लेते हैं, दिल की तपन बुझा लेते हैं, देख लेंगे थोड़ा मन भर जाएगा, तो नजदीक जाएंगे देखेंगे। जब देखा तब तक उन्होंने यूं मोड़ा तो बाबा जी थे, वो बाई थी ही नहीं, तब बेचारे लौट आए। तो तुम जो तुम देखना चाहते हो वो है कहाँ? ये तुम देखना चाहते थे ये सुख है, वहां है कुछ नहीं, पर ये दिखे कब? वो तो बाहर का चित्र था तो मूर्ख को दिख गया सो लौट आए, तुम्हें दिख भी जाएगा कि नहीं, ये बड़ी समस्या है। इसलिए अष्टावक्र जनक से पूछे जा रहे हैं तो कहते हैं ये आश्चर्य है कि इतना ज्ञान होने पर भी, अद्वैत का ज्ञान होने पर, तभी रामायण में भी एक झटका दिखाया है, नारी मैं देखन लगे जो ब्रह्ममय देखत रहे। जो नहीं देखते उनकी बात छोड़ो। तो फिर याद आए रामकृष्ण परमहंस की, आंधी आई, अंधे को आंख वाले को, दोनों को अंधेरे में तूफान में नहीं दिखता, थोड़ी देर बाद अंधेरा छटता है, आंधी खटती है, आंख वाले को दिखने लगता, अंधे को तब भी नहीं दिखता। अज्ञानी को कभी नहीं दिखता संसार में सुख नहीं है, ज्ञानी को थोड़ा क्षण भर को आ भी जाए तो फिर अपने घर वापस आ जाता है। इतना फर्क तो मेरी समझ में आता है। पर अष्टावक्र कहते हैं बड़ा आश्चर्य है कि इतना ज्ञान होने के बाद ऐसा क्यों? उद्भूतम ज्ञान दुर्मित्रम औधार्यमति दुर्लभ दुर, दुर्बला आश्चर्यम कामम आकांक्षा आकांक्षेत कालमनंतम अनुश्रिता। काम ज्ञान का शत्रु है।
काम ज्ञान को अंधा कर देता है, धुंधला देता है, और काम सदा सुख के लिए होता है, और अंदर का सुख विस्मरण हुए बिना काम नहीं हो सकता, क्योंकि काम का जन्म सुख पाने के लिए होता है। यदि अंदर में सुख की अनुभूति होती रहे, पर कामना सुख की अनुभूति को नष्ट कर देती है, सुख का दर्शन बाहर करा देती है, तो हम भटकते हैं। बड़ा मजेदार विषय है ये। गुरु जान लेते हैं कि अभी है तो कई के कोई बात नहीं, अभी पीना खाना मना नहीं। कई लोग मेरे से पूछते हैं कि आपके गुरुजी, औरों से पूछते हैं आपके गुरुजी मना करते हैं कि नहीं? मैं, हमारे गुरुजी तो मना नहीं करते। और सचमुच पूरा पूरा छूटना आसान नहीं है। इसलिए परम ज्ञान की, समाधिस्थ पुरुष की और एक साधक की तुलना नहीं की जा सकती। और फिर आदमी को छूट दोगे तो आगे आएगा, एकदम रोक दोगे तो आएगा ही नहीं, तुम्हारे ज्ञान को बेकार समझेगा। इसलिए थोड़ी ज्ञान की झलक मिलने दो, थोड़े अंदर का आनंद मिलने दो, फिर बाहर का दुविधा में कभी इधर कभी उधर जाने दो। धीरे धीरे निष्ठा परिपक्व हो जाएगी शरीर छोड़ने के पहले। इसलिए काम क्रोधोद्भवम वेगम शक्नोति या सोडुम शक्नोति या सोडुम प्राक शरीर विमोक्षणात्। शरीर छोड़ने के पहले काम क्रोध लोभ के वेग को जो सह लेने में सक्षम है वो युक्त है, वो ज्ञानी है और वो सुखी होता है जो सह लेता है। वेग को थोड़ा झेलो, फिर अंदर खोजो। एकदम कामना की पूर्ति ना करो, बहुत जरूरी हो तो करो, नहीं तो पूर्ति ना करो। पूर्ति के बिना देखो तुम सुखी हो सके कि नहीं। अपमान हो जाए तो बदला मत लो, लौटो, देखो तुम निर्माण होकर सुख पा सके कि नहीं। उसने गाली दी, गाली मत दो, तुम बिना गाली दिए अंदर लौटकर सुखी हो पाते हो कि नहीं। यदि हो तो ज्ञान फिर भी काम कर रहा है। थोड़ा लौटना सीखो, क्या हो जाएगा। वही तो क्षण थे जब आप घर आते, जब नाक में पानी जाने लगे, पानी में कोई फेंक दे तभी तो तैरना चाहिए। कोई कहे हम बहुत तैराक हैं, जमीन में तैरते हैं, पानी में नहीं। तुम तैरना जानते हो, तुम्हें ज्ञान है, तो जब परिस्थिति आए तब जरा एक बार ध्यान दो कि तुम कौन हो, उसकी याद करो, ये चला जाएगा। पर उस समय तुम भूल जाते हो। शिवजी भूल गए थे, इसलिए घबराना मत।
काम ने इतना प्रभाव रचा कि शिव जी का दिमाग खराब हुआ। तब उन्होंने क्या कहा, तब शिव तीसर नयन उघारा। तब उन्होंने तत्व दृष्टि ब्रह्म ही ब्रह्म है ख्याल किया, तो चितवत काम भयो जरी छारा, काम नष्ट हो गया। ब्रह्म ज्ञान सब विकारों की दवा है। अद्वैत द्वेष की दवा, द्वेष हो तो अद्वैत चिंतन करो, द्वेष चला जाएगा। काम हो तो अद्वैत चिंतन करो, काम चला जाएगा। लोभ हो तो अपनी आनंदमयता का चिंतन करो, पदार्थ की वैल्यू खत्म हो जाएगी। तुम आत्मा का आनंद खोजो, सारे विषय आनंद फीके पड़ जाएंगे। जब सूर्य उदय होता है, रात को देखो तारे चंद्रमा कैसे चमकते हैं, वो भी रोशनी करते हैं, नहीं करते? जब सूर्य अब ऐसे ही जब तक ब्रह्म ज्ञान का सूर्य उदय नहीं होता तब तक विषय रूपी चंद्रमा और तारे भी सुख का प्रलोभन देते रहते हैं। जब ब्रह्म ज्ञान का उदय होता है तो ये सब छिप जाते हैं, दिखाई नहीं पड़ते कि इनमें भी कोई रोशनी है। तारों की रोशनी दिन में तुम्हें दिखाई पड़ी? हाँ, आत्मानंद में विषयानंद तिरोहित हो जाता है, खो जाता है। तो कोशिश करो, ब्रह्मनिष्ठा ज्यों-ज्यों गहरी होगी, ज्यों-ज्यों सूर्य प्रकट होता जाएगा। अभी तो सूर्य आ रहा है, लालिमा आई है, अभी तारे कुछ कुछ दिख रहे हैं। कीर्तन मेरे गुरुदेव के समय गाया जाता था, अस्त भय तारे, जागो सज्जन वृंद हमारे। तारे अस्त हो रहे हैं, अंधेरा जा रहा है, सूर्य आ रहा है, प्रकाश हो रहा है, उठो। ऐसे ये ज्ञानोदय हो रहा है, ब्रह्म ज्ञान उदय हो रहा है। अब विषयानंद खो रहा है। प्रैक्टिस करो, इस जैसी ऊंची कोई साधना नहीं है। पर जो खिलाड़ी हैं उनके लिए बर्बाद होने जैसा भी कुछ नहीं है। ये तो सर्वोत्तम इलाज है। एक ही, एक ही दवा से सब रोग जाएंगे। कोई काम की दवा है, कोई क्रोध की दवा है, कोई लोभ की दवा है, ब्रह्म ज्ञान सब रोगों का इलाज है, एक ही। इसलिए परमेश्वर के भूलने से सब रोग होते हैं। परमेश्वर ते भूलने व्यापन सब्बे रोग। इसका दूसरा अर्थ है कि परमेश्वर के याद से जामे सब्बे रोग।
परमेश्वर के स्मरण से सभी रोग चले जाते हैं। इसलिए सुमिरो, सुमिर सुमिर सुख पाओ। याद करो जो सुना है, याद करना जो पढ़ा है, याद करना जो यहाँ जाना है, याद करना। न याद आए तो कैसे सुनना, न याद आए तो दोबारा पढ़ना। सुनते समय बिल्कुल याद आ जाएगा, बिल्कुल दावे से कहता हूँ। कई लोग कहते हैं यदि हमारा मन खराब होता है तो हम पढ़ने लगते हैं तो हमारा मन ठीक हो जाता है। अब दवा रखी है, अब रखी हुई दवा भी नहीं खाओ तो कोई क्या करेगा। ज्ञान हो गया है, स्मरण ही भर तो करना है। जनक को ज्ञान हो गया है, मुझे आगे का पता नहीं क्या मामला है, पर ज्ञान हो गया है जनक को, ये मैं दावे से कहता हूँ। अब वो स्मरण करते हैं, कब भूल जाते हैं, वो क्या बताएंगे, कितनी उनकी ऊंची निष्ठा है, वो तो आगे ही पता चलेगा। तो अंत में मैं उद्भूतम ज्ञानम, शरीर संबंधी सारे पदार्थ मृत्युग्रस्त है, न रहने वाले, और ज्ञान का शत्रु काम है। बड़े आश्चर्य की बात है कि इस बात को जानकर भी तुम कमजोर हो जाते हो और भोग की आकांक्षा करते हो। इतना बलवान ज्ञान, इतना उजेले की क्षमता कि अंधेरा नहीं आ सकता, पर पता नहीं अंधेरे का लालच अपनी लालटेन धीमी कर लेता है। आप ही ज्ञान में पर्दा डालने लगता है, ज्ञान को झुठलाने लगता है, ब्रह्म की बात को बकवास कहने लगता है, साधु की बेकार की बातें हैं, क्यों चक्कर, फिर उधर को इस जगह जगह दीप को बुझाने लगता है। इसी को गोस्वामी जी ने रामायण में कहा, सोहमस्मीति वृत्ति खंडा, दीप शिखा सोई परम प्रचंडा, परम प्रचंड है। लेकिन आवत देखें विषय बयारी, ते हट दे कपाट उघारी, इंद्रियां विषय को जाएंगी और ये ज्ञान दिया बुझ जाएगा। ज्ञान दिया बुझाया गोस्वामी जी ने। क्यों बुझाया? कहते भक्ति का बल चाहिए, श्रद्धा का बल चाहिए। जिनके हृदय में भक्ति होगी उनका दिया नहीं बुझेगा। इसलिए भक्ति को मणि कहा है, केवल दिमागी कसरत को ज्ञान कहा है। जितना ही प्रेम पूर्वक श्रद्धा पूर्वक तुमने ज्ञान पाया होगा, किताबों से श्रद्धा नहीं होती, ध्यान रखना। श्रद्धा तभी होती जब किसी गुरु से सुनो, उसमें भक्ति बनती है। ज्ञान लगे जैसे भगवान, इसलिए जब ऐसा लगे हम भगवान को चाहते हैं, उससे भक्ति का भी उदय होता है। भक्ति पूर्वक जो ज्ञान होता है वो बुझता नहीं है।
पर अष्टावक्र जी सीधा ज्ञान की बात कर रहे हैं, चूंकि जनक उत्तम अधिकारी है, उत्तम पात्र है, परम ज्ञान का अधिकारी है, और कुछ चित्त उसका खराब नहीं है, वो संसार के भोग आदि सब कर चुका है, राजा है। राजाओं के कौन कमी है पत्नियों की? हाँ, दशरथ के बहुत थी। तो ये सब देख चुके हैं, वैराग्य हुआ है, ज्ञान को प्राप्त करने आए हैं और फिर भी पूछते हैं। इसलिए आप भी इसके लिए सावधान रहेंगे। यह मूत्र विरक्तस्य नित्यानित्य विवेकिना आश्चर्य मोक्ष कामस्य मोक्षादेव विभीषिका। बहुत खतरनाक श्लोक है। यह मूत्र विरक्तस्य, विरक्त नित्यानित्य का विवेक है, ये नस्वार है, अविनाशी है, नित्यानित्य का विवेक है, विरक्त है, आश्चर्य मोक्ष कामस्य, जो मोक्ष काम है, मोक्ष के लिए आया है, फिर कहता है ये क्या बात है जो मोक्ष से ही डर जाता है, मोक्ष से डरने लगता है। वहां क्या होगा, वहां हूरें होंगी कि नहीं, वहां मुक्ति में ख्याल रहेगा कि नहीं, वहां मुक्ति का आनंद मुझे मिलेगा कि नहीं, यहाँ तो कम से कम जन्मता हूं, थोड़ा बहुत तो है, जहां मन नहीं होगा, देह नहीं होगा, अहंकार नहीं होगा, वहां मुक्ति की याद रहेगी क्या? लोग पूछते हैं वहां याद रहेगा कि हम ब्रह्म हैं। अब ये भी चक्कर है कि वहां याद रहे, वहां न कहे, कोई कहे नींद में हमको याद रहेगा कि हम ब्रह्म हैं, नींद में जरूरत ही नहीं रहेगी। जब जरूरत है संसार की, जहां संसार सताता है तहां मुझे याद रहना चाहिए, जहां संसार नहीं होगा, अहंकार नहीं होगा, मुझे याद रखने की जरूरत क्या है। अभी मुझे लगता है मुझे याद रहना चाहिए, मुझे ब्रह्म मिल गया। कई लोग पूछते हैं अगले जन्म में जब मिलोगे तो याद रहेगा। विदेश में लोग पूछते हैं पहले भी हमको मिले होगे, विदेशी बहुत पूछते हैं। विदेशी लोग कई जन्मों को मानते हैं। मैं दंग रह गया, हम सोचते थे कि वो लोग जन्म नहीं मानते, तो उनके अंदर भी ये धारणा है कि क्या अगले जन्म में यदि हम मिलेंगे तो याद रहेगा। याद रहे तो ही ठीक है, याद न रहे तो काम नहीं चलेगा।
ये भी दिल करता है कि याद रहे, हम मुक्त हैं ये याद रहे, हम मुक्त हैं ये याद रहना चाहिए जब तक दुनिया है। बाद में हमें याद रखने की क्या जरूरत। ये भी एक इच्छा है, यही बंधन है। इसलिए कहते हैं कि ये मुक्ति से डर गया, ये मैं बनाए रखना चाहता है। अभी आज इतना ही कहकर बंद करेंगे। ओम शांति शांति शांति।